नमस्कार। भगत सिंह पर जब भी बात होती है तो अक्सर लोग सवाल करते हैं कि भगत सिंह को कैसे पढ़ें, उनके ऊपर कौन सी किताब पढ़ें, उनका लिखा कहाँ मिलेगा। कॉलेज के टाइम से ही मुझे लगता है कि लगातार भगत सिंह पर पढ़ता चला आ रहा हूँ और इस समय तो भगत सिंह की जीवनी लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, तो रिसर्च कर रहा हूँ। तो मुझे लगा ये सही टाइम है जब मैं आपको ये सलाह दे सकूँ कि भगत सिंह को समझने जानने के लिए क्या और कैसे पढ़ा जाना चाहिए। पहली बात तो ये दिमाग में रखिए कि भगत सिंह को शहीद आजम यूं ही नहीं कहा जाता है। नौजवान भारत सभा उन्होंने स्थापित की थी कॉमरेड रामचंद्र और बाकी साथियों के साथ। उसके बाद वो उस जमाने में हिंदुस्तान के क्रांतिकारियों का जो सबसे बड़ा संगठन था, जिसमें कभी शचीन्द्रनाथ सान्याल और इस तरह के लोग रहे थे, उस हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी में शामिल हुए। और 1928 में फिरोज शाह कोटला में एक मीटिंग हुई जिसमें देश भर के क्रांतिकारी इकट्ठा हुए और वहां पर हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी का नाम बदल के किया गया हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी। यानी सोशलिस्ट शब्द उन्होंने रिपब्लिकन के साथ जोड़ा। ये रिपब्लिकन वाला जो पूरा आइडिया था वो अमेरिका से आया था। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है जिसमें सारे राज्यों को अपनी अपनी स्वायत्तता है, लेकिन वो एक यूनाइटेड स्टेट्स हैं, वैसे ही वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया एक रिपब्लिक बनाने की बात करते थे। लेकिन भगत सिंह ने उसमें जोड़ा कि इस रिपब्लिक के साथ साथ उसको समाजवादी भी होना होगा। समाजवादी का मतलब आज की पार्टियां नहीं, उनके समाजवाद का अर्थ था जहां पर हर आदमी को बराबर अधिकार मिले, गरीबी दूर हो, किसानों मजदूरों को अधिकार मिले, छात्रों को अधिकार मिले। तो मैं कहना यह चाह रहा था कि भगत सिंह सिर्फ बंदूक हाथ में लेकर किसी अंग्रेज को हत्या करने के लिए तलाशने वाले व्यक्ति नहीं थे, बेहद सोचने समझने वाले व्यक्ति थे और इसीलिए वो लगातार लिखते भी हैं, हस्तक्षेप भी करते हैं और उनकी जीवनी भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन की एक जीवनी बनकर सामने आनी चाहिए। तो शुरू करते हैं कुछ किताबों से सिलसिला कि भगत सिंह को कैसे समझें। जिन बहुत शुरुआती विद्वानों ने भगत सिंह के ऊपर रिसर्च किया, भगत सिंह के लेख ढूंढ के ले आए जो उस जमाने में अलग अलग अखबारों में छपे थे। जब वो कानपुर में थे गणेश शंकर विद्यार्थी के साथ, तो प्रताप में उनके कई लेख छपे थे, पंजाब में कीर्ति में उनके कई लेख छपे थे, चांद का जो फांसी अंक था उसमें उन्होंने कई लेख लिखे थे। तो पहली बार प्रोफेसर चमन लाल इन सारे लेखों पर लेके आए। उनका हिंदी में अनुवाद, पंजाबी में अनुवाद भी हुआ। कुछ लेख पंजाबी में लिखे गए थे, कुछ लेख उर्दू में लिखे गए थे, तो अंग्रेजी में अनुवाद हुआ, हिंदी में अनुवाद हुआ। और जो पहली किताब हम लोगों के हाथ पड़ी थी जब हम विद्यार्थी थे, तो दो किताबें थी जिनमें उनके लेख थे। पहली तो प्रोफेसर चमन लाल ने संपादित की थी, भगत सिंह के संपूर्ण दस्तावेज।
इसमें भगत सिंह की चिट्ठियां, उनके लेख और इस तरह के तमाम सारे दस्तावेज संग्रहित हैं। नौजवान भारत सभा का घोषणा पत्र आपको मिल जाएगा, एचएसआरए का घोषणा पत्र मिल जाएगा, जिनको पढ़ते हुए आपके समझ में आता है कि भगत सिंह की विचारधारा क्या थी, वो किस तरह के हिंदुस्तान के बारे में सोच रहे थे। बाद में इसको और विस्तृत करके और कई सारी चीजें जोड़ के, जोड़ के ये लोक भारती पेपर बैग से ये किताब आई, चमन लाल की ही, क्रांतिवीर भगत सिंह अभ्युदय और भविष्य। इसके अलावा काफी पहले, मैं उसका कवर भी आपको नहीं दिखा पाऊंगा, शिव वर्मा, जिनको भगत सिंह के साथ ही सजा हुई थी, जो एचएसआरए के मेंबर थे, उन्होंने एक किताब संपादित की थी, शहीद भगत सिंह की चुनी हुई कृतियां। इसकी भूमिका बीटी रणदीवे ने लिखी है और इसके अलावा किताब के पहले जो एक लंबा लेख है शिव वर्मा का, वो आपको भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन का इतिहास समझने में मदद करता है। एक बहुत आत्मीय जीवनी जो भगत सिंह की अपनी भतीजी वीरेंद्र संधू ने लिखा है, युग दृष्टा भगत सिंह और उनके मृत्युंजय पुरखे। तो भगत सिंह के परिवार के बारे में और भगत सिंह के बारे में बहुत आत्मीय जानकारियां इस किताब में हैं। आ, मेरे ख्याल से ये राजपाल प्रकाशन से छपी है, आप इस किताब को भी पढ़ सकते हैं। प्रोफेसर एस इरफान हबीब उन इतिहासकारों में से हैं जिन्होंने भगत सिंह की जो जेल डायरी है वो ढूंढ कर निकाली थी, जो नेशनल नेहरू मेमोरियल लाइब्रेरी में थी। और हबीब साहब ने कई काम किए हैं भगत सिंह को लेकर बेहद महत्वपूर्ण। उनमें से एक किताब जो अंग्रेजी में भी उपलब्ध है और हिंदी में भी, मैं हिंदी वाली आपको दिखा रहा हूं। इस किताब का नाम है बहरों को सुनाने के लिए भगत सिंह और उनके साथियों की विचारधारा और कार्यक्रम। मैं फिर दोहरा रहा हूं कि भगत सिंह और उनके साथियों की विचारधारा और कार्यक्रम की जब आप बात करते हैं तो दरअसल भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन के इतिहास की आप बात करते हैं। इरफान हबीब साहब ने नौजवान भारत सभा के घोषणा पत्र, एचएसआरए के घोषणा पत्र और बाकी सारी चीजों को एक साथ लाकर एक बहुत शानदार यह किताब तैयार की है बहरों को सुनाने के लिए। उन्हीं की एक और किताब जिसमें भगत सिंह के कुछ लेख संकलित हैं, वो है इंकलाब के नाम से प्रकाशित। ये हिंदी में आई है कि नहीं आई है मुझे नहीं पता, लेकिन अंग्रेजी में इसको सेज ने छापा है इंकलाब के नाम से, प्रोफेसर एस इरफान हबीब की किताब। अब बात करते हैं भगत सिंह के थोड़ा आगे के मामले पर। उनको जो फांसी हुई, जो मुकदमा चला पहले दिल्ली में फिर लाहौर में, उसको लेकर बहुत सारे किस्से कहानियां सुनाई जाते हैं। कोई कहता है कि उनके खिलाफ जो वकील थे वो तो आरएसएस के थे, कोई कहता है कि कांग्रेस के लोगों ने उनका बिल्कुल साथ नहीं दिया, वकील अवेलेबल नहीं करा, इस तरह की तमाम सारी बातें हैं। और इसके अलावा एक और बात चलती है कि अंग्रेजों ने उनको किस तरह से फांसी दी, क्या जो सबूत थे वो पर्याप्त थे उनको फांसी देने के लिए, आखिर क्या वजह हुई कि ट्रिब्यूनल बनाना पड़ा, क्या वजह हुई कि अदालत के अंदर इतना संघर्ष चला और फाइनली जल्दी जल्दी में तीनों लोगों को फांसी दे दी गई। अगर इन सारी चीजों को बहुत डिटेल में समझना है तो एजी नूरानी साहब की किताब है the trial of Bhagat Singh politics of justice.
ये मोटी किताब है, ऑक्सफोर्ड ने छापी है। ये तकरीबन साढ़े तीन सौ पन्नों की किताब है और नूरानी साहब चूंकि खुद वकील थे, कानून के बड़े विशेषज्ञ थे, तो उन्होंने बहुत विस्तार से सारे जो पेपर्स थे कोर्ट के अंदर के, उन सारी पुस्तकों को खंगाल कर यह किताब लिखी है। तो अगर आप भगत सिंह के केस के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो यह किताब आपकी काफी मदद करेगी। एक किताब मैंने इधर पढ़ी, यह किताब है Revolutionary Passions, Latin America, Middle East and India. इसको तीन लेखकों ने मिलकर लिखा है। इसमें क्रिस्टोफर जैफरले जो भारतीय इतिहास के विद्वान हैं, उन्होंने भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन और खासतौर पर भगत सिंह के बारे में लिखा है। ये किताब भी भगत सिंह की विचारधारा को और उस समय के क्रांतिकारी आंदोलन को समझने के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इसके अलावा ढेर सारी किताबें हैं। कुलदीप नैयर की किताब है सरफरोशी की तमन्ना, भगत सिंह का जीवन और मुकदमा। जुपिंदरजीत सिंह की किताब मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, भगत सिंह के पिस्तौल की खोज। चयनिका उनियाल की एक किताब है क्रांतिकारी भगत सिंह, व्यक्तित्व, विचारधारा और प्रासंगिकता, ये उनका रिसर्च वर्क है। और एक बड़ी खूबसूरत किताब है शिव वर्मा की, संस्मृतियां, ये नेशनल बुक ट्रस्ट ने छापी थी। इसमें शिव वर्मा ने अपने साथी क्रांतिकारियों को बड़े प्यार से, बड़े दुख के साथ, दर्द के साथ, प्रेम और स्नेह के साथ, आप सोचिए कि जिनके साथ उन्होंने जिंदगी की शुरुआत की, उनमें से कुछ लोग फांसी चढ़ गए, कुछ लोगों को गोली मार दी गई, तो उनके साथ अपने संबंधों का, उनके व्यवहार के बारे में, सुखदेव के बारे में बात है इसमें, चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में बात है, भगत सिंह के बारे में बात है। तो ये बड़ी सस्ती सी किताब है, एक सौ पैंतीस रुपये की किताब नेशनल बुक ट्रस्ट ने छापी है। ये किताब भी मुझे लगता है कि ज़रूर पढ़नी चाहिए। और अगर इतनी सारी किताबें नहीं पढ़ सकते हैं तो कुछ दिन इंतजार कीजिए। मैं कोशिश कर रहा हूं कि ये किताबें, इनके अलावा भी बहुत सारी किताबें, प्लस जो डॉक्यूमेंट्स हैं अवेलेबल, आर्काइव्स हैं, उन सबको जोड़ते हुए भगत सिंह की एक अच्छी सी जीवनी तैयार करने का, अगर वो जीवनी तैयार होती है और होगी ही, तो फिर आप वो पढ़ लीजिएगा। लेकिन अगर तब तक इंतजार नहीं करना चाहते हैं तो इनमें से जिस विषय में आपकी रुचि हो आप किताब पढ़ सकते हैं। बहुत शुक्रिया। नमस्कार। Credible History पर लगातार सामयिक विषयों से लेकर इतिहास तक पर वीडियोस बना रहे हैं हम लोग। एक छोटी सी टीम है और संसाधन जीरो है। अपनी कोशिशों से लगातार हम ये कोशिश करते हैं कि जो जरूरी विषय हैं उन पर वीडियोस लेके आए। बहुत सारे लोग इनबॉक्स में, डीएम में, बाकी जगहों पर कहते भी हैं इस पर बनाइए, उस पर बनाइए। हमारी इच्छा भी होती है ज्यादा वीडियोस बनाने की, अच्छे वीडियोस बनाने की, लेकिन संसाधनों की कमी हमारे सामने एक बड़ा संकट बन के रहती है। मैं आमतौर पे अपने वीडियोस में ये भी अपील नहीं करता हूं कि सब्सक्राइब करें, मुझे लगता है कि जिनको अच्छा लगेगा वो खुद सब्सक्राइब करेंगे। लेकिन इस बार मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि अगर संभव हो तो हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करें। अगर संभव हो, अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो स्टार्स देने की सुविधा है आपके पास, शेयर करने की सुविधा तो हर जगह है। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप मेंबरशिप ले सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल की। आप इंस्टा मोजो लिंक है, वहां पर हमारी सहायता कर सकते हैं। आप साथ आएंगे तभी हम बेहतर काम कर पाएंगे। बहुत शुक्रिया।